तो फ्रेंट्स विदाउट वेस्टिंग अनी सेकंड आफ यू वी स्टार्ट टोड़े पर्सेंटेज पर्सेंटेज पर्सेवन देखी फ्रेंट्स इसमें कॉश्चर है फ्रेश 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 होता है उसमें 68 परसेंट वाटर है जो ड्राइफ फ्रूट होता है उसमें जो वाटर है वो 20 परसेंट है वो कह रहा है कि बताईए how much dry fruit can be obtained from 100 kg of fresh fruit fresh fruit अगर 100 kg हमारे पास पड़ा हुए है उसमें हम कितना dry fruit निकाल सकते है तो friends इस question को जैसे उसने dry fruit की बात करी है तो दे के रखा है water जो दे रखा है हम उससे बिल्कुल ही उल्ट चलेंगे जैसे 68% जो दे रखा है उसने water दे रखा है तीक है जी फ्रेश फ्रूट में यहां लिख लेता हम फ्रेश फ्रूट तीक है जी यहां लिख लेता हम dry fruit अब देखिए जो फ्रेश फ्रूट है उसमें 68% water है इट मीज ड्राइ फ्रूट कितना होगा 32% तो टोटल हमें कितना फ्रेश फ्रूट है 100% अब देखिए dry fruit में कितना पानी है 20% तो इसमें dry fruit कितना होगा 80% और बताना है उसमें dry fruit की मातरा कितनी होगी वो होगी A सबोज हमान लेते है A है देखिए कैसे करा है यह fresh fruit था इसमें dry fruit इतना है अगर dry fruit इतना रहेगा तो उसमें जो dry fruit की percentage है हमें जैसे 80% है तो टोटल kg में dry fruit कितना था यह 100 kg में था यह percentage में था टोटल 100 kg अगर dry fruit था 100 kg यह dry fruit था उसमें percentage 62% dry fruit की थी क्यों? क्योंकि 68% उसने water देखा है इन questions को solve करने के लिए हम water से बिल्कुल ही विब्रीत लेंगे जैसे water दे लगा है हमने यहाँ पर क्या लेना है dry fruit लेना है dry fruit लिया multiply total kg दे रखा है अब दूसरी और जो dry fruit है उसमें water 20% है तो dry fruit कितना होगा? 100 माइनस 20 ठीक है? जैसे यहाँ हमने 100 माइनस 68 करा तो हमारे पास आ लिया था 32 अब 100 माइनस 20 करेंगे तो यह dry fruit कितना आजएगा? 80% तो total kg कितना था? वो ही हमने निकालना है तो यह एक दूसरे के बराबर है तो देखें फ्रेंज यह 32% multiply 100 divide by 80% is equal to A यह % से % कट जाएगी 0 से 0 कट जाएगी 8 4 पे चला जाएगा A हमारे पास आ गया जो 40 kg क्योंके यह हमारा 40 kg में तो इसमें अंसर हमारा है B इसमें फ्रेंट्स लार्ज वाटरमेलन weight 20 kg with 96% of its weight being water जो वाटरमेलन है 20 kg का उसमें 96% जो मात्रा है वो पानी की है जब हम उसको सूरज की रोशी में रखते हैं तो कुछ वाटर जो evaporate हो जाता है वो वाशिप बनके उसमें से खत्म हो जाता है तो so that only 90% of its weight its water जब दूप की रोशी में रखते हैं तो वाटरमेलन को तो जो वाटर है वो सिर्फ 95% रह जाता है वो पूछ रहा है बताईए जो weight कम हुआ सूरज की रोशी की रोशी पर रखने पर वो कितना है तो देखें फ्रेंट्स जो दे रखा है वो है 96% तो 96% अगर water है तो water melon कितना हो गया 4% कितने में से 20 kg में से ठीक है जी और उसके बाद जब दूप में रखा है उसके बाद जो weight रह गया पानी का वो 95% रह गया तो it means उसमें water melon कितना रहा 100 minus 95 कितना रहा 5% कितने kg में से वो कितना kg रहेगा उसको हम यह मान लेते हैं तो यह 4% multiply 20 divide by 5% परसंट से परसंट कर जाएगा 5 4 से 4 चौके 16 तो हमारा अंसर आजेगा जो weight reduce हुआ है वो हुआ है 16 kg इसमें कम हुआ weight हमारा 16 kg रह जाएगा पहले 20 kg था अब हमारा 16 kg रह जाएगा इसी समझ से मैं आपको कुछ questions देके जा रहा हूँ आपने 3 questions सेम टाइप है आपने सोचना है इनको solve करना है फिरिंस question है An alloy of gold and silver weighs 50 gram जो mixture है alloy और gold का उसका weight जो है 50 gram है It contains 80% gold उसमें जो gold है 80% है How much gold should be added to the alloy कितना gold हम और add करें ताकि जो gold की percentage है वो 90% हो जाए ठीक है जी फिरिंस जहां गड़बड़़वरा increased आना से जाए पर सॉरी फिरिंस increased ताकि जो percentage है वो 90% हो जाए ठीक है जी यह अपने question solve करना है ठीक है फिरिंस question के alloy of gold and silver उनका weight 50 gram है 80% जो gold है कितना gold हो और add करें ताकि जो gold की percentage है पहले 80% ही अब 90% हो जाए option है 30 gram, 40 gram, 50 gram और 60 gram यह अपने answer देना है second question है 1 liter of water, 1 liter पानी में is evaporated from a 6 liter solution जो 6 liter solution था किसी चीज़ का उसमें से 1 liter जो पानी है वो evaporate हो जाता है washer बनके वो गायब खत्म हो जाता है जब किसी चीज़ को गरम करते हैं तो उसमें से washपी करम होता है the first 60 liter solution containing 4% sugar जो solution है उसमें 4% sugar रहता है दोरा देखते हैं एक लीटर पानी evaporate किया जाता है 6 liter total solution में से जिसमें 4% sugar रहता है बताईए इस परसंटेज जब शूगर इन दा रिमेनिक solution इस जब वो एक लीटर पानी washपी करम हो जाएगा तो बताना है शूगर का परसंटेज जो बचा होआ solution है उसमें कितना रहेगा अंसर है 3 से 1 कवड़ा 3 परसंट 4 परसंट 4 से 4 4 by 5 परसंट और 5 परसंट आपने इसमें से अंसर बताना है मुझे लास्ट कोश्चन है फ्रेंट्स आज के लिए इन दा mixture of milk and water पानी और milk की जो mixture है उसमें proportion of water by weight was जो पानी का weight था वो 75% है अगर इन दा 60 grams mixture अगर 60 grams mixture में 15 gram of water was added जब उसमें 15 gram add किया गया पानी में पानी आड किया गया वट बुट बी दा percentage of water फिर जो percentage रहेगी water की वो कितनी रहेगी ठीक है जी फ्रेंड्स इसमें जो answers हैं वो है 75%, 88%, 90%, 100% और none of these तो आज के लिए फ्रेंड्स इतना ही तो मैंने छोटी वीडियोस में नहीं है ताकि आप easily इसको solve करें और आप practice के लिए भी मैं साथ में अपको same types के question दे पाऊं अगर आपको ये वीडियो मेरी अच्छी लगती है लाइक कीजिए सबस्क्राइब कीजिए और जो right side में bell icon का button उसको दुबारा मत बूलिए अगर आपको ये वीडियोस में आपको आपको येश्टी लगती है